Hi friends, my computer skills computer class में आप सभी का स्वागत है। मैं जयपाल सिंह राजपूत। आज फ्रेंड्स मैं आपको यूनिट नंबर तीस पढ़ाने वाला हूँ। इसके अंदर एम एस एक्सेस का जो नेक्स्ट टॉपिक हमारा है वो है what is a primary key in M S Access. M S Access में प्राइमरी की का क्या यूज़ है, एम एस एक्सेस में प्राइमरी की का इस्तेमाल क्यों किया जाता है और एम एस एक्सेस में प्राइमरी की किस प्रकार कार्य करती है, ये सारी जितने भी क्वेश्चन है वो सभी आपको यहाँ पर समझने को मिलेंगे कि प्राइमरी की आखिर होती क्या है। चलिए अपन सबसे पहले प्राइमरी की के बारे में समझते हैं कि प्राइमरी की होती क्या है। फ्रेंड्स, प्राइमरी की किसी टेबल की प्रत्येक रिकॉर्ड या कॉलम को यूनिक आइडेंटिफाई करना संभव बनाता है। किसी रिलेशनशिप में प्राइमरी की की वही भूमिका होती है जो किसी एंटिटी आइडेंटिफायर की होती है। प्राइमरी की को डिफाइन करके हम ये तय करते हैं कि हमने जिस छोटे से छोटे डाटा को डाटाबेस में स्टोर किया है, हम उस छोटे से छोटे डाटाबेस के टुकड़े को भी फिर से प्राप्त कर सकेंगे। जब हम रिलेशंस रिलेशन डाटाबेस की बात करते हैं, जब हम रिलेशनल डाटाबेस की बात करते हैं, तब किसी डाटाबेस से किसी डाटा के छोटे से छोटे टुकड़े को भी प्राप्त करने के लिए हमें सिर्फ तीन बातों की जानकारी होना चाहिए। हम किसी प्राइमरी की फील्ड में डुप्लीकेट डाटा स्टोर नहीं कर सकते हैं। यदि हम ऐसा करने की कोशिश करते हैं तो डीबीएमएस हमें ऐसा नहीं करने देता है, क्योंकि वह प्राइमरी की के कंस्ट्रेंट्स को फॉलो करता है, जिसके तहत एक कॉलम में कभी भी डुप्लीकेट वैल्यू स्टोर नहीं हो सकती है। हम किसी भी एंटिटी के उसी एट्रीब्यूट्स को किसी रिलेशनल रिलेशनल्स में प्राइमरी की के रूप में आइडेंटिफाई कर सकते हैं, जिसकी निम्नानुसार दो विशेषताएँ हो। प्राइमरी की की वैल्यू कभी भी चेंज नहीं होती है, यानी कि यूनिक। और नंबर दो, प्राइमरी की कॉलम को नल नहीं रखा जा सकता है। फ्रेंड्स, आपने ये समझ लिया होगा कि प्राइमरी की आ, क्या क्या होती है और इसको हम कैसे आ, एक डाटाबेस के अंदर इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, चलिए मैं इसका आपको प्रैक्टिकल करके दिखाता हूँ कि प्राइमरी की को प्रैक्टिकल में कैसे समझते हैं।
हाय फ्रेंड्स, हम यहाँ पर आ गए हैं एक्सेस के ऊपर और यहाँ पर मैं आपको एक फ़ाइल बताना चाह रहा हूँ जिसके ऊपर हम प्राइमरी की को अप्लाई करना चाह रहे हैं। ये एक Table है मेरे पास में, यहाँ पर आनंद नाम से Table दी हुई है। मैं इसको ओपन करता हूँ तो देखिए आनंद नाम की जो Table है इसके अंदर एम्प्लॉय नंबर फील्ड है, डिपार्टमेंट है और नेम है। तो ये जो फाइल है मैं इसके अंदर प्राइमरी की का इस्तेमाल करना चाह रहा हूँ। अभी इसके अंदर कोई प्राइमरी की का इस्तेमाल मैंने नहीं किया हुआ है, ठीक है। अब चलिए ये मैंने आपको फाइल दिखा दी है। इसके बाद मैं इसे क्लोज़ करता हूँ और इसके अंदर हम देखते हैं प्राइमरी की को कैसे अप्लाई किया जाता है। प्राइमरी की को अप्लाई करने के लिए किसी भी फाइल पर आपको क्या करना है, यहाँ डिज़ाइनिंग व्यू पर जाना है। डिज़ाइनिंग व्यू पर गए हैं तो यहाँ पर देखिए आपको एम्प्लॉय नंबर, एम्प्लॉय, डिपार्टमेंट और नेम, ये सारे आपको दिखाई दे रहे हैं। फील्ड नेम, इधर उनके डाटा टाइप्स है, उनके अंदर कौन कौन से डाटा टाइप्स आपको लिखना है। अब फ्रेंड्स प्राइमरी की कहाँ दी जाती है, वो जगह होती है ये, यहाँ दिख रही है आपको, ये एरो बना हुआ है। जैसे मैं माउस कर्सर यहाँ लेके जाऊँगा यहाँ पर एरो बन जाएगा। बस इसी एरो पर हमें क्या करना, माउस का राइट क्लिक करना है, राइट बटन को दबाना है। तो यहाँ देखिए एक आपके सामने एक विंडो ओपन हुई है और इसके अंदर प्राइमरी की जिसके अंदर चाबी नुमा एक सिंबल से बना है, आप इस पर क्लिक कर दीजिए। आप जैसे क्लिक करेंगे आपकी फील्ड के ऊपर देखिए चाबी नुमा एक ऑप्शन से यहाँ पर अप्लाई हो चुका है। इस पर प्राइमरी की हम दे चुके हैं, ठीक है फ्रेंड। प्राइमरी की देने के बाद सबसे विशेष बात ये याद रखना आपको कि आपको फाइल को सेव करना ज़रूरी है। यदि फाइल आप सेव नहीं करेंगे तो प्राइमरी की अप्लाई नहीं होगी। यहाँ कंट्रोल एस करके मैं इसको सेव कर देता हूँ और फाइल को यहाँ से मैं ऑफ कर देता हूँ, ठीक है फ्रेंड। अब मैंने आनंद नाम की जो फाइल जो प्राइमरी की है दिए रखी है, इसे मैं एक मैं एंट्री करके आपको दिखाता हूँ, ठीक है। अब इससे फ़ायदा क्या होगा, देखिए फ्रेंड, पहला नियम इसका प्राइमरी की का ये है कि इसके अंदर कोई भी फील्ड आपको खाली नहीं छोड़ना है, यानी कि इसमें नल नहीं रख सकते। तो मैं यहाँ पर इस फील्ड में कुछ भी नहीं देना चाह रहा हूँ और इसको खाली रखकर मैं यहाँ पर एक फील्ड का department sales department sales department लिखा है और नाम मैंने यहाँ लिखा है पवन, पवन नाम यहाँ पे मैंने रखा हो। यहाँ देखिए आप फील्ड मैंने ब्लैंक रखी हुई है। जैसे मैं नेक्स्ट फील्ड पर जाऊँगा और वहाँ पे वर्क करूँगा तो ये मुझे वर्क नहीं करने देगा। क्यों नहीं करने देगा? क्योंकि मैंने यहाँ पर जो ई एम पी फाइल जो फील्ड है वो मैंने ब्लैंक छोड़ रखी है, ठीक है। मैं एंटर करता हूँ, यहाँ पर एंटर किया मैंने। अब देखिए यहाँ पर मैसेज आ रहा है मेरे पास में कि इंडेक्स और primary key can not contain a null value, यानी कि आप इसके अंदर कोई भी खाली वैल्यू नहीं रख सकते हैं। चलिए ठीक है, मैं इसके अंदर वैल्यू देता हूँ। इसके बाद देखते हैं क्या ये आगे बढ़ने दे रहा हमें। तो ओके हमने बोला और यहाँ पर आने के बाद मैंने यहाँ पर नौ नंबर लिखा और फिर देखते हैं। देखिए, ठीक है, अब मैंने यहाँ पर टेन नंबर लिखूँगा और नेक्स्ट अपन चलते हैं और देखते हैं कौन कौन सी फ़ील्ड यहाँ पर भरने दे रहा है। अब मैं इसके अंदर स्टोर लिखना चाह रहा हूँ। स्टोर स्टोर डिपार्टमेंट और ये है यहाँ पर आ, सोनू। ठीक है ये मैंने नाम यहाँ पे दिया हुआ है। ठीक है अब अब देखिए ये इसने ले लिया इसने कोई एरर नहीं दिया। दूसरी चीज़ कि आप इसके अंदर सेम वैल्यू भी रिपीट नहीं कर सकते। अब मैं इसके अंदर जैसे एक से लेके टेन तक कोई भी डिजिट में यदि इसके अंदर फील्ड में इंसर्ट करता हूँ तो ये मुझे एरर देगा। कैसे? अब इसके अंदर फाइव में डालता हूँ क्योंकि फाइव ऊपर भी मैंने वैल्यू दे रखी हुई है। चलिए नेक्स्ट अपन देखते हैं। यहाँ पे मैंने दिया यहाँ पर फील्ड हम दे देते हैं ऑफिस ऑफिस डिपार्टमेंट और यहाँ पर हम दे कौन कर रहा है ऑफिस में, यहाँ पर रानी कर रही है, रानी नाम दिया और मैं नेक्स्ट फील्ड पर जाऊँगा। देखिए यहाँ पर सेम रिकॉर्ड भी वो आपको नहीं देना चाह रहा है क्योंकि इसमें यूनिक रिकॉर्ड एक जैसे रिकॉर्ड ही हम रख सकते हैं, इसमें डुप्लीकेट रिकॉर्ड हम यहाँ पर फील्ड कर ऊपर अप्लाई नहीं कर सकते, इसलिए Primary Key का इस्तेमाल किया जाता है। तो इसमें डुप्लीकेट रिकॉर्ड हम दे नहीं पाएंगे, तो इसलिए Primary Key क्या करती है, हमारे डाटाबेस को सुरक्षित रखती है। Primary Key उसी फील्ड पर वर्क करती है जिसके ऊपर आपने उसको अप्लाई किया हुआ है। तो फ्रेंड्स आपने दोनों एग्जाम्पल इसके देख चुके हैं कि Primary Key कैसे वर्क करती है। मैं इसको फाइव को हटाकर यहाँ पर जैसे इलेवन करूँगा, इसके बाद मुझे कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। देखिए मैं एंटर करूँगा और नेक्स्ट फील्ड पर बारह नंबर की फील्ड में मैं यहाँ पर आ जाऊँगा। इस प्रकार से क्या होता है, primary key M S Access के डाटाबेस पर वर्क करती है। तो फ्रेंड्स आपको समझ में आ गया होगा कि Primary Key को कैसे अप्लाई किया जाता है, Primary Key का कैसे इस्तेमाल किया जाता है और Primary Key कैसे वर्क करती है। अब Primary Key को अप्लाई, अब Primary Key को हटाते कैसे हैं ये भी मैं आपको सिखा देता हूँ। कंट्रोल एस करके पहले डाटाबेस को हमने सेव कर दिया और यहाँ से मैं इसको बाहर चले जाऊँगा। ठीक है, जैसे हमने उसको अप्लाई किया था ऐसे ही हम इसको रिमूव भी करेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले हमें क्या करना है, जो आनंद नाम की Table है उसको वापस डिज़ाइनिंग व्यू पर ही हमें क्लिक करना है। ये क्लिक हो गया। अब हम क्या करेंगे कि ये जो जैसे हमने राइट क्लिक कर कर इसको अप्लाई किया था इसी प्रकार से इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये यहाँ से रिमूव हो जाएंगी, हो गई। और कंट्रोल एस करके इसको आपको सेव करना है। सेव कर दिया।
और यहाँ से आप बाहर चले जाइए, ठीक है। अब आनंद नाम की टेबल पर आप क्लिक करेंगे, ये क्लिक किया, ये आपकी फाइल वैसी की वैसी दिखाई दे रही है। तो फ्रेंड्स आपने देख लिया प्राइमरी की को कैसे अप्लाई किया जाता है, प्राइमरी की को कैसे हटाया जाता है और प्राइमरी की किस प्रकार से एम एस एक्सेस के डाटाबेस पर वर्क करती है। फ्रेंड्स वीडियो कैसा लगा? वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करिए और आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब करिए। चैनल।